हेलो फ्रेंड मैं हूँ आपका मेडिकल दोस्त और मेरे इस मेडिकल दोस्त चैनल में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन एंटी पायरिटिक और एंटी अलर्जिक ड्रग के बारे में आपको बताएंगे मेरे पास 60 ml का बॉटल है जिसकी कीमत की बात करें तो ये दोस्तो आपको 40-45 रुपे में इसली किसी भी मेडिकल इस्टोर पे आसानी से मिल जाता है दोस्तो बात करें इसकी कमपनी की तो मिट्स हेल्थ केर प्राइबिट लेटेट कमपनी दोरे इस प्रोडक्ट को मार्केट में बेचा जाता है और दोस्तो इसको कभी भी इस्तमाल करें तो सेख वेल विफोर यूज यानि कि बॉटल को अच्छी तरह से हिलाने के बाद ही बच्चों को इस्तमाल करवाएं दोस्तो बात करें इसकी कमपुजीशन की तो दोस्तो इसमें एच 5 एमिल कंटेंस डाले गया है पेरेसरेटमाल इसमें 125 एमिल डाला गया है दूसरा जो दोस्तो वेस की इसकी इस्तमाल करने से पहले एक बार अपने नजदी की डाकटर से कंसल्ट कर लें उसके बाद ही इसका इस्तमाल करें तो चलिए दोस्तों ज्यादा समय ना गवाते हुए अब इसके फायदे पे नजर डालते हैं प्रो मिट पी सीरप जो है दोस्तों एक बेहतरिन एंटी पारेटिक और एक एंटी एलर्जिक ड्रग है दोस्तों इस सीरप का सबसे ज्यादा इस्तमाल फीवर के कंडिशन में किया जाता है दोस्तों अगर किसी बच्चे को जैसे की फीवर ज्यादा होने की वज़े से अगर जटका आ रहा है यानि कि बच्चा हाद पैर टाइट कर लिया है और एक तरफ सर उसका मुड़ा हुआ है और बार बार पैरों को जटका दे रहा है यानि कि हिला रहा है यानि कि दोस्तों उसका जो फीवर है उसके सर पे चड़ गया है जो की काफी तेज है तो दोस्तों उन condition में इस pro meat पी सीरप का इस्तमाल किया जाता है दोस्तों कई बार बच्चों को सरदी जुकाम के साथ साथ fever की शिकायद भी हो जाती है तो दोस्तों मैं बता दूं अक्सर जब छोटे बच्चों को सरदी जुकाम होता है तो उन्हें एक तरह की बेचैनी हो जाती है जिससे बच्चा अच्छी तरह से सोता नहीं और रात भर रोता है तो दोस्तों उन condition में भी इस pro meat पी सीरप का इस्तमाल किया जाता है क्योंकि दोस्तों इसमें सरदी जुकाम के साथ जो fever होता है उसे paracetamal दूर करता है और दोस्तों जो बच्चों की बेचैनी होती है सरदी जुकाम की वो जैसे जो उलजन होता है नीद नहीं लगती है उसे Promethazine Salt दूर करता है यानि के दोस्तों सरदी जुकाम में जब बच्चों को फीवर रता है और उन कंडिशन में जब हम प्रो मिट पीस सस्पेंशन को देते हैं तो बच्चों को फीवर भी दूर होता है साथी दोस्तों उन्हें शर्दी में भी काफी रिलीफ मिलता है साथी दोस्तों उनकी जो बेचाईनी होती है या ना नीद ना आने की जो समस्या होती है उसे भी ये दूर करता है साथी दोस्तों मैं बता दूँ अगर बच्चों को किसी तरह की बॉड़ी पे अलर्जी हो जाती है उन तरह के एलर्जी को भी ये काटने में काफी काम करता है यानि कि खत्म करने में साथी दोस्तों ये एक बहतरिन एक नीद की दवा का भी काम करता है यानि कि दोस्तों अगर आपके बच्चे को बहुत ज्याद उल्जन है mentally disturbed है fever भी बार बार उसे बना रह रहा है जिसकी वज़े से बच्चा आठपटांग काम कर रहा है और वो 2400 गंटा जगा रह रहा है थोड़ा सा भी नहीं सो रहा है जिसकी वज़े से दोस्तों उसका सेहत जो है दिन बद दिन खराब होते जा रहा है तो दोस्तों उन कंडिशन में भी प्रो मिट पी सीरप का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों मैं बता दू इसके देने से बच्चे को गहरी नीद आती है और आराम से सोता है और जब वो बच्चा उठता है तो बिलकुल अपने को फ्रेस महसूस करता है यानि कि दोस्तों इसका इस्तमाल बच्चों को बेचैनी को दूर करने के लिए या नीद ना आ रहा है उसे दूर करने के लिए या फीवर की समस्या है फीवर के साथ साथ बच्चे को बॉड़ी में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है उन तरह की सारी समस्याओं को ये प्रो मिट पी सीरप खत्म करता है तो चलिए दोस्तों बात करें इसके डोज की और इसे किन बच्चों में हम दे सकते हैं तो दोस्तों मैं बता दूँ इसे 5 ये 6 मेhenे से उपर के बच्चों में इस सीरप का इस्तमाल किया जाता है और डोस की बात करेंं तो दोस्तों अगर 6 मेhenे से उपर का बच्चा है तो उसे हम 2.5 ml दिन भर में 3 बार दे सकते हैं अगर बच्चा देड़ी या दो साल का है तो दोस्तों उसे हम 5 ml दिन बर में 3 बार दे सकते हैं दोस्तों बात करें इसकी side effect की तो दोस्तों मैंने जैसे बताया इसके पीने से बच्चों को अच्छी नीद लगती है यानि कि जो बच्चा एकदम नहीं सोता अगर उन तरह के बच्चों को दे दे तो अराम से 2-4 गंटे या 5 गंटे अराम से गहरी नीद लेते हैं जिसे बच्चों की तमाम तरह की समस्याएं दूर हो जाती हैं दोस्तों बस यहीं इसका साइट फेक्ट की बच्चे इसके पीने से थोड़े से सूस्त हो जाते हैं और उन्हें अच्छी नीद लगती है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें